यह Bible in One Year का हिंदी प्रकरण है 194 दिन क्यों और कैसे आराधना करें अपनी पुस्तक दर्शन और प्रतिग्या में Pete Gregg बताते हैं कि कैसे एक उलेखनी अकला के आलोचक इटली के रेनेसेंस मास्टर फिलिपिनो लीपी के द्वारा अति उत्तम तस्वीर का अधियन कर रहे थे वहां लंडन के नैशनल गैलरी में पंदरवी ही शताबदी की तस्वीर को खड़े होकर देख रहे थे जिसे मरियम बालक इशु को अपनी गोद में लिये है और संत डोमिनिक और जेरोम बगल में घुटनों पर बैठे हैं लेकिन तस्वीर ने उन्हें परिशान किया लिपी के हुनर में रंगों के उनके चुनाव या रचना में कोई संदेर नहीं था लेकिन तस्वीर का कुछ भाग थोड़ा गलत दिख रहा था पीछे के द्रश्य में परवत बड़ा चड़ा कर दिखाए गए दिखाई दे रहे थे जैसे कि वे किसी भी समय धाचे में से निकल कर गैलरी के फर्ष पर लुड़क जाएंगे घुटनों पर बैठे हुए दो संत बेढ़ंगे और असुविधा जनक लग रहे थे कला आलोचक रॉबर्ट कुमिंग खराब द्रिष्टी कौन के लिए लिपी के काम की आलोचना करने वाले पहले व्यक्ति नहीं थे लिकिन ऐसा करने वाले शायद से वह अंतिम व्यक्ति थे क्योंकि उस समय उन्हें एक दर्शन मिल चुका था अचानक से उन्हें यह सपष्ट हो गया कि शायद से परिशानी उनकी है तस्वीर को एक गैलरी के आसपास कहीं आने के लिए नहीं बनाया गया था लिपी के तस्वीर प्रार्थना के एक स्थान में लटकाये जाने के लिए थी पब्लिक ग्यालरी में तस्वीर के सामने सम्माननी ये आलोचक अपने घुटनों पर आ गए अचानक उन्होंने वह देखा जिससे कलाके आलोचकों की पीडियां चूक गई उनके नए द्रश्टिकोंड से रॉबर्ट कुमिंग ने अपने आपको एक सिद्ध भाग को देखते हुए पाया सामने का भाग प्राकरतिक रूप से पीछे के भाग में चला गया जबकि संत बेढंगे पन को सही कर चुके लग रहे थे जैसे कि तस्वीर अनुगरह में बदल गई हो अब मरियम उद्देश्य पूर्वक और नमरता से सीधे उनकी और देख रही थी जैसे ही वह संत डॉमिनिक और जेरोम के बीच गुटनों पर बैठे हुए थे इतने सालों से तस्वीर का द्रश्टिकोन गलत नहीं था बलकि इसे देखने वालों का द्रश्टिकोन गलत था गुटनों पर बैठे हुए रॉबर्ट कुमिंग ने उस सुन्दर्ता को पाया जो घमंडी कला आलोचक रॉबर्ट कुमिंग नहीं पा सके तस्वीर केवल उन लोगों के लिए जीवित हुई जो प्रार्थना में अपने घुटनों पर थे सही द्रश्टी कोण है अराधना की आवस्था इस विश्व में ऐसी कोई वस्तु नहीं है बजन सहिता 84 का 8 से 12 तक अराधना की आशिशों को खोजें संसार में ऐसा कुछ नहीं जो परमेश्वर की अराधना करने उनके साथ एक नस्थी की समद में चलने और उनकी कृपारद्रिश्टी का आनंद लेने के तुल्य है बजन सहिता के लेखक यह प्रार्थना करते हैं हे सेनाओं के परमेश्वर यह हूआ मेरी प्रार्थना सुन अपने अभिशिक्त का मुख देख यह भजन परमेश्वर के निवासस्थान में उनकी अराधना करने के विशय में है इस कालावधी में यह यरुशले मंदिर था क्या ही धन्य है वे जो तेरे भावन में रहते हैं वे तिरिस्तुति निरंतर करते रहेंगे बजल सहिता के लेखक कहते हैं कि वह हजार दिन कहीं और बिताने के बजाए एक दिन परमेश्वर की उपस्तिति में बिताएंगे क्योंकि तेरे आंगन का एक दिन और कहीं और के हजार दिन से उत्तम है दुष्टों के देरों में वास करने से अपने परमेशुर के भवन की डेवडी पर खड़ा रहनाई मुझे अधिक भाता है परमेशुर की अराधना करना है सूरी प्रकाश के रूप में उनका अनुभव करना जो हमें उनके प्रकाश से भर देते हैं और एक ढाल जो हमें बुराई से बचाती है वह इसके लिए प्रार्थना करते हैं क्योंकि वह जानते हैं कि यहा कितना अद्भुध है यहवा अनुग्रह करेगा और महिमा देगा और जो लोग खरी चाल चलते हैं उनसे वह कोई वस्तु ना रख छोड़ेगा हिसे नाओं के यहवा क्या ही धन्य है वह मनुष्य जो तुछ पर भरोसा रखता है परमेश्वर मैं आज आपकी आराधना करता हूँ आपकी उपस्तिती में एक दिन कहीं और हजार दिन से बहतर है मेरी सहायता करिए कि मैं निरंतर आप पर भरोसा करूँ और आपकी आराधना करूँ जिसकी आप अराधना करते हैं उसकी तरह आप बनते जाते हैं यदि हम विर्थहीन मूर्तियों की अराधना करेंगे तो हमारा जीवन विर्थहीन हो जाएगा यदि हम परमेश्वर की अराधना करेंगे तो हम उनकी तरह बनते जाएंगे इस लेखांश में पॉलूस प्रेरित उसे प्रगट करते हैं जो विश्व में गलत हुआ है परिशानी यहा है कि मानव जाती ने स्रिष्टी की उपासना और सेवा की न की उस स्रजनहार की जो सदा धन्य है निश्चिती परमेश्वर ने अपने आपको यहोदी देश पर प्रगट किया है लेकिन उनके विशय में क्या जिन होने कभी भी सुसमाचार को सुना ही नहीं है यहां पर पॉलूस बताते हैं कि हम कोई बहाना नहीं दे सकते हैं परमेशुर ने अपने आपको उनकी स्रिष्टी की हुई वस्तों में प्रगट किया है इसलिए कि परमेशुर के विशय का ग्यान उनके मनों में प्रगट है क्योंकि परमेशुर ने उन पर प्रगट किया है उसके अंदेखे गुण अर्थाद उसकी अनन्त सामर्त और देवीय स्वभाव जगत की स्रिष्टी के समय से उसके कामों के द्वारा देखने में आते हैं यहां तक की वे निरुत्तर हैं परमेश्वर के प्रती यह ग्यान केवल आधा और सिमित है लेकिन जैसा की भजन सहिता के लिखके से बताते हैं आकाश परमेश्वर की महिमा का वरणन कर रहा है और आकाश मंडल उसकी हस्तकला को प्रगट कर रहा है हमें केवल स्रजे गए विश्व को देखना है और हम जान पर्मेश्वर नहीं करते हैं. उन्होंने ना तो पर्मेश्वर के रूप में उनकी महिमा की और ना ही उनका धनिवाद दिया इसके बजाए उन्होंने स्रिष्टी की उपासना और सेवा की. इसलिए पॉलूस प्रेरित लिखते हैं परमेश्वर ने उन्हें छोड़ दिया परमेश्वर ने हमें अपने रास्ते जाने दिया ताकि हम आखिरकार उस भयानक परिणामों से सीख जाएं जो आने वाली थी परमेश्वर की अराधना से मुड़ चुका जीवन आखिरकार व्यर्थ है जैसा कि मेसेज अनुवाद इसे बताता है यह इश्वर हीन और प्रेम हीन है जब उन्होंने परमेश्वर को पहचानना न चाहा तो परमेश्वर ने भी उन्हें उनके निकम में मन पर छूड़ दिया कि वे अनुचित काम करें जब परमेश्वर की अराधना घटती है तो समाज की नैतिकता घटती जाती है और इसके परिणामों को भूगती है हमें आशरे नहीं करना चाहिए कि जब हमारे देश में परमेश्वर की आराधना घटी है तब इसके पलिणाम स्वरूप इस लेखांच में वरणन की हुई बहुत सी चीजें हुई हैं यदि आप सही द्रिष्टी कौन रखना चाहते हैं तो अपनी आखें इशू पर केंद्रित रखें और आप अपने स्रिजनहार की निरंतर आराधना और सेवा करते रहें परमेश्वर हम प्रार्थना करते हैं कि हमारे समाज में एक बदलाव आए स्रिष्टी की उपासना से लोग फिर कर आपकी स्रिजनहार की अराधना करें पुराना नियम दूसरा राजा 24 का 8 से 25 के 30 तक अराधना में सुधार के लिए प्रार्थना करें जब हम अपने समाज की और देखते हैं तो कभी-कभी लग सकता है कि हम एक प्रकार के निर्वासन में हैं ऐसा लग सकता है कि चर्च तूट रहा है इसलिए खांच में हम देखते हैं कि परमेश्वर के लोग भूतकाल में उदासी के समय से गुजर रहे थे वह देखते हैं कि यहां पर भविश्य के लिए आशा है जैसे ही राजाओं की पुस्तक का समापन होता है हमने एक देश के भयानक परिणामों के विशय में पड़ा है जो ठीक वैसा ही है जैसा कि प्रिरीत पॉलूस ने आज के लिए हमारे नए नियम के लेखांच में वरनन किया है वे परमेश्वर की उपासना छोड़ कर मूर्तियों की उपासना करने लगे स्रिष्टी की हुई वस्तुएं इसके परिणाम स्वरूप हम यरुशलेम और इसके मंदिर के विनाश और लोगों को निर्वासन में जाते हुए देखते हैं जब यहोयाकीन राजा बना बैबिलोन के राजा नबुकतनेसर के करमचारियों ने यरुशलेम पर चड़ाई करके नगर को खेर लिया लोगों के लीडर्स को बंदी बना लिया गया बैबिलोन के राजा ने अगले राजा को नियुक्त किया सिदिकिया कोई बहतर राजा नहीं था और चीजें बुरी से बत्तर हो गई जैसे ही नबुकतनेसर ने फिर से यरुशलेम पर चड़ाई की इस बार परिणाम और भी विनाशकारी था नबुकतनेसर ने यहवा के भवन और राजभवन और यरुशलेम के सब घरों को अर्थात हर एक बड़े घर को आग लगा कर फूंक दिया लोगों को बंदी बना लिया गया इस प्रकार यहुदी बंदी बन के अपने देश से निकाल दिये गए हमें बताया गया है क्योंकि यहवा के कोप के कारण यरुशलेम और यहुदा की ऐसी दशा हुई कि अंत में उसने उनको अपने सामने से दूर कर दिया इन सभी चीजों को यरमिया और यहिजकेल की पुस्तक के साथ साथ पढ़ना चाहिए दो भविश्वक्ता जो इस समय भविश्वानी कर रहे थे विचेश रूप से यरमिया तेरा का आठ अधियाए उन्चालिस और बावन यहिजकेल बारा और चाविस परमिश्वर के लोगों के लिए सबसे बड़ा नुकसान था मंदिर का विनाश यह वह स्थान था जहां पर उन्होंने परमेश्वर के अराधना की और उनकी उपस्तिती का अनुभव किया अब वे उनकी उपस्तिती के लिए प्यासे थे दूसरा राजा 24 का 20 यह बंदी बनाए जाने का बत्तर प्रभाव था फिर भी राजाओं की पुस्तक का अंत आशा की एक छोटी सी किरण के साथ होता है फिर यहुदा के राजा यहुयाकीन की कैद के 33 वर्ष में उन्हें बंदीग्रह से मुक्त कर दिया गया उन्हें नित्य राजा के सनमुख भोजन करने के लिए आमंतरित किया गया कैद सरवदा के लिए नहीं थी यहाँ पर आने वाली बहतर चीजों की आशा का एक उदेश है परमेश्वर के लोग कैद से मुक्त होंगे और फिर से मंदिर को बनाएंगे और फिर से परमेश्वर की उपस्तिती और परमेश्वर की अराधना का आनंद लेना शुरू करेंगे परमेश्वर, सुधार और पुनर जीवन के लिए हम आपको पुकारते हैं क्या आप इस देश में अपने चर्च को सुधारेंगे फिर से हमें पुनर जीवित करेंगे, होने दीजिये कि आपका देश आपकी और फिरे, फिर से आपकी अराधना करना शुरू करे, आपकी उपस्तिती का आनंद ले और आपके सामने अपने घुटनों पर सही दृष्टी कोण से चीजों को देखे बजन सहीता 84 का 11, जो लोग खरी चाल चलते हैं, उनसे वह कोई अच्छी वस्तुर रखना छोड़ेगा, मैं इस बात पर मनन कर रही थी, यह एक अद्बुच चीज है कि कोई अच्छी चीज परमेश्वर अपने पास रख नहीं लेते हैं, लेकिन कभी कभी मैं चाती हूँ कि यह कहें, जो लोग बहुत बूरा नहीं कर रहे हैं, क्योंकि खरी चाल चलना बहुत उचा स्थर लगता हैं, इसलिए हमें क्रूस की अवश्यक्ता हैं, क्योंकि हम अपने आप से इसे नहीं कर सकते हैं, आज का वचन, क्योंकि तेरे आंगनों में एक दिन और कही के अजार दिन से उत्तम हैं दुष्टों के डेरों में वास करने से अपने परमेशर के बवन के डेवडी पर कड़ा रहना ही मुझे अधिक बावता हैं बजन सहीता 84 का दस